दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में। आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर से आप लोगों से गुजारिश करना चाहूंगा कि अगर आप लोगों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए लाल बटन को दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब करने का काम करें। साथ ही उस बेल आइकन को भी दबाएं जिससे कि मेरी हर लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके बिना किसी देरी के। तो कल मैंने एक पॉडकास्ट बनाया था जहां पर मैंने द Kashmir files movie को रिव्यू करने का काम किया था और उसके बाद किस बात की देर थी, लोग आए, बहुत सारे भक्त आए और मुझे जमकर गालियां देने का काम करने लग गए। बहुत सारे कमेंट्स इस पूरे पॉडकास्ट में ऐसे आए जहां पर लोगों ने मुझे एंटी हिंदू बुलाया, एंटी इंडिया बुलाया या फिर तरीके तरीके की गालियां देने का काम किया, कांग्रेस का कुत्ता बुलाने का काम किया जो कि भक्तों का फेवरेट है। लेकिन इस वीडियो में जो मैं आज बना रहा हूं, मैं उन सारे कमेंट्स को यहां पर पढ़ने वाला हूं जो कि मुझे गालियां दे रहे थे, साथ ही उन कमेंट्स का रिप्लाई करने वाला हूं, यानी कि भक्तों के कमेंट्स का रिप्लाई करने वाला हूं। और ये मैं इसलिए करने वाला हूं क्योंकि इन भक्तों को कहीं ना कहीं मैं समझाना चाहता हूं कि ये जितने बड़े हिंदू अपने आप को कहते हैं, इनसे बड़ा हिंदू मैं हूं, लेकिन हर चीज को लॉजिकली देखने का काम करता हूं, हर चीज को क्रिटिकली देखने का काम करता हूं, ना कि किसी की अंधभक्ति करने का काम करता हूं, चाहे फिर वो कोई भी हो। सबसे पहले आपको कमेंट्स पढ़ के सुनाऊंगा और आपकी स्क्रीन पर इनके कमेंट्स रखूंगा, अपनी बातें भी रखूंगा। लेकिन उससे पहले आपके सामने एक बात जो मैं फील करता हूं ये बोलना चाहता हूं कि कश्मीर इस देश का इंटीग्रल पार्ट था, इंडिया का इंटीग्रल पार्ट है और हमेशा कश्मीर जो है इंडिया का एक इंटीग्रल पार्ट ही रहेगा। साथ ही इस मूवी का जो एक ऑब्जेक्टिव बार बार बताया गया इस मूवी के अंदर, अगर आपने ये पूरा रिव्यू नहीं देखा है तो आई बटन पे जाकर क्लिक करके इस रिव्यू को देख लीजिए। अगर पूरी कहानी आपको सुननी है तो वहां पर सुनाई दे जाएगी, अगर नहीं आपको आई बटन पे नजर आता है तो डायरेक्टली चैनल पे चले जाइए, वो वीडियो आपको पूरा पॉडकास्ट देखने को मिल जाएगा, सारी कहानी डिटेल में वहां पर समझाई हुई है। इस मूवी का जो उद्देश्य है ये बताया गया कि फॉरगिव बट नेवर फॉरगेट, लेकिन जिस तरीके की ये पिक्चर है ये आपको नेवर फॉरगिव के लूप में डालना चाहती है। ये मूवी चाहती है कि आपके अंदर नफरत की आग जो है वो और ज्यादा भड़के, आप जो है और ज्यादा उबले और आपको लगातार प्रोवोक करना चाहती है ये पिक्चर। डर इस बात का नहीं है कि ये पिक्चर इस टाइम पर सिनेमा हॉल में, डर इस बात का है कि इस टाइम पर देश के प्रधानमंत्री, उनका एक स्टेटमेंट निकल कर आया जहां पर उन्होंने कहा कि ऐसी मूवीज और बननी चाहिए, जो कि सबसे ज्यादा खतरनाक बात है हमारे देश के लिए। आखिरकार ये होना ही था। इसको ऑलमोस्ट बीजेपी के जितने स्टेट्स हैं वहां टैक्स फ्री कर दिया गया है, प्रधानमंत्री इसकी सराहना कर रहे हैं। इससे ज्यादा बीजेपी का एंगल इसमें और ज्यादा क्या होगा। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि आखिरकार किस किस तरीके के कमेंट्स आए, आपकी स्क्रीन पर रखना चाहता हूं और कैसे कैसे मुझे गालियां देने का काम किया गया है और उनका भक्तों का जवाब क्या है। जरा अपनी स्क्रीन पर देखिए। सबसे पहले अंकित शर्मा 4.0 इनका ये कमेंट, लंबा सा कमेंट है, मैं पढ़ के आपको सुनाता हूं। जितने भी kashmiri pandit ये मूवी देख के देखे हैं, सबने यही कहा है कि ये उनके साथ हुआ था, उनके पेरेंट्स के साथ, उनके फोर फादर्स के साथ हुआ था कश्मीर में, और वहां के मुस्लिम्स ने ही एक चीज करी थी उनके साथ। आ, एक भी kashmiri pandit ने ये नहीं बोला कि मूवी गलत है या फिर ज्यादा ब्रूटैलिटी दिखाई गई है। अब पौरुष, तुझे उन कश्मीरी पंडितों जो विक्टिम्स की, kashmiri pandit जो कि विक्टिम्स हैं, उनसे ज्यादा नॉलेज है क्या? क्या वहां कश्मीर में उन पंडितों के साथ क्या-क्या हुआ है ये तुझे उनसे ज्यादा पता है क्या? बस करो तेरा ये माइनॉरिटी अपीजमेंट। भाई सबसे पहली बात, तुम्हारे भक्तों ये बात समझ में क्यों नहीं आती? मतलब तुम्हारे को इतना डिटेल्ड वीडियो भी अगर समझ में नहीं आया तो तुमसे बड़ा गधा कोई और नहीं है। तुम अपने आप को कहते हो तुम हिंदू हो, तुम बहुत बड़े भगवान के भक्त हो, तुम कुछ नहीं हो, घंटा हो तुम लोग। तुम ये कह रहे हो यहां पर कि मैं कह रहा हूं कि ये जो मूवी है इसमें ये सब चीजें हुई हैं, लोगों ने कहा ये हुआ है। मैंने ये बात अपने 20 मिनट के रिव्यू में कहीं नहीं बोली कि कश्मीरी पंडितों के साथ कुछ भी नहीं हुआ। ये अपनी मनगढ़ंत बातें बनाकर कमेंट करना बंद करो। सबसे पहले तो कमेंट में जो लैंग्वेज लिखते हो, चाहे हिंदी लिखो इंग्लिश, उसे ठीक से लिखा करो और अपनी मनगढ़ंत सपने में देखी हुई बातों को कमेंट सेक्शन में कमेंट मत किया करो। अगर ये वीडियो समझ में नहीं आती तो मुझे लगता है कि भक्तों के दिमाग में सच में ही गोबर भरा हुआ है। उसके आगे ये बात इसमें कही गई है कि जो मुस्लिम्स हैं वहां के, उन्होंने ऐसा किया, डेफिनेटली एक एक्ट ऑफ टेररिज्म वहां पर हुआ था और जो वहां के टेररिस्ट थे, जितने भी आतंकवादी थे, उन्होंने ये हरकतें करी थी। ब्रुटैलिटी की बात करी जाती है कि मैं कह रहा हूं कि ब्रुटैलिटी बहुत ज्यादा दिखाई गई है। भाई ब्रुटैलिटी बहुत ज्यादा हुई थी डेफिनेटली दिखाई, लेकिन उससे ज्यादा मैं इसलिए बोल रहा हूं दिखाई गई है क्योंकि जब तुम दिखाते हो कि किसी को गोली लगाई गई या फिर किसी को गोली मारी गई तो तुम गोली मारने का सीन दिखाते हो, लेकिन गोली मारने के साथ उसके खून के या फिर उसके फ्लेश के चीथड़े किसी के मुंह पर जाके चिपक जाएं, ये ओवर एक तरीके से एग्जैजरेशन है किसी भी ब्रुटैलिटी का, और ये किसी को प्रोवोकेशन करने के लिए दिखाई जाती है इस चीजें। साथ ही ये बोला गया है कि मैं माइनॉरिटी अपीजमेंट कर रहा हूं। भाई काय की माइनॉरिटी अपीजमेंट मैं कर रहा हूं यहां पर? मैं कह रहा हूं कि जो कश्मीरी पंडितों के साथ हुआ, मैं उस पेन को फील कर सकता हूं। इनफैक्ट जो भी कोई अगर बंदा है, अगर कोई kashmiri pandit है और वो मुझे इस मामले में और ज्यादा एनलाइटन कर सकता है, मुझे इस मामले में और ज्यादा एजुकेट कर सकता है, वो सामने निकल कर आए, मैं यूट्यूब पे उससे बात करूंगा, उसके साथ एक चर्चा करूंगा। लेकिन इस तरीके की बिना लॉजिक की बातें और बिना एक जिसे कहते हैं क्रिटिकल थिंकिंग की बातें, ये एक अंधभक्ति का साफ-साफ निशानी है। ये विवेक रंजन अग्निहोत्री ये चाहता ही यही था कि भक्त जो है बिना क्रिटिकल थिंकिंग के, बिना लॉजिकल क्वेश्चंस के इनकी बातों में आ जाएं और इनका प्रोपेगेंडा इसी तरीके से चलता रहे। अंकित शर्मा जैसे लोग इस प्रोपेगेंडा में ऑलरेडी फंस चुके हैं।
ये सोच रहे हैं कि भाई जो विवेक रंजन अग्निहोत्री दिखा रहा है वही सिर्फ सच है, अगर उस पर कोई सवाल खड़े कर देगा तो वो एंटी हिंदू है। मैं जैसा कि बोल रहा हूं कि भाई एंटी हिंदू या फिर कौन हिंदू है, इसका सर्टिफिकेट किसी को तुम्हारे से नहीं चाहिए। अगला कमेंट पढ़ना चाहता हूं, और इतनी गधेपन की बातें करी गई कि मैं आपको बता नहीं सकता। मैंने जो चीजें क्लियरली एक्सप्लेन करी हैं, जो बातें मैंने क्लियरली बताई हैं वीडियो के अंदर, उसको भी कहा गया कि नहीं नहीं ये तो झूठ है, इसको माना ही नहीं जाएगा। भाई अगर इस बात को नहीं माना जाएगा तो मैं विवेक रंजन अग्निहोत्री की सारी बातें कैसे मान लूं जो कि बिना प्रूफ के दिखाई गई पिक्चर के अंदर। अगला कमेंट अपनी स्क्रीन पर देखिए, जहां पर गौरव कुमारी लिखते हैं कि जिन लोगों को आज भी ये मूवी प्रोपेगेंडा लग रही है, ईश्वर उनके साथ ये घटना असलियत में घट जाए ताकि उनको समझ आए आखिरकार क्या हुआ था उस टाइम पर। paurush sharma जी ये सच्चाई है, फिल्म नहीं है। सबसे पहली चीज, मैंने ये नहीं बोला कि ये घटना एक प्रोपेगेंडा है, मैंने ये बोला कि ये फिल्म एक प्रोपेगेंडा है। गधों प्लीज डिफरेंस को समझो। फिल्म को प्रोपेगेंडा बोलना और इंसिडेंट को, घटना को प्रोपेगेंडा बोलना, दोनों एक बहुत डिफरेंट चीजें हैं। घटना सच में हुई थी, सच में कश्मीरी पंडितों को वहां से उनका पलायन हुआ था, उनके ऊपर बर्बरता करी गई थी और एक से बढ़कर एक लेवल पर बर्बरताएं करी गई थी। इस बात से मैं भी अग्री कर रहा हूं, लेकिन जिस तरीके से इसको पोर्ट्रे करा गया है, जिस तरीके से इसमें अपना नैरेटिव घुसेड़ने की कोशिश करी गई है, वो एक सरासर सफेद प्रोपेगेंडा है। और प्रोपेगेंडा कैसे ना हो यार, जब आज की डेट में बीजेपी के लोग इसको खुलकर के सपोर्ट कर रहे हैं, सिनेमा हॉल्स के अंदर नारे लग रहे हैं देश के गद्दारों को डैश डैश डैश, तो क्या ये प्रोपेगेंडा का पार्ट नहीं था क्या? इतने बेवकूफ हो या फिर समझदार हो लेकिन बेवकूफ बनने का नाटक कर रहे हो देश को सिर्फ और सिर्फ भड़काने के लिए। ये मूवी कल मैंने अपने वीडियो में, पॉडकास्ट में बोला था कि इस मूवी के पीछे का पर्पस है सिर्फ और सिर्फ लोगों को भड़काना, आपके अंदर जो नफरत की आग है उसको जला करके रखना। हर एक बंदे के लिए कोई ना कोई बंदा एक बहुत बड़ा कल्प्रिट है। ऐसे तो कल को जो आज की डेट में कह रहे हैं कि कश्मीरी पंडितों के लिए मुसलमान वहां के जो हैं कश्मीर के वो कल्प्रिट हैं, चलिए मान लेते हैं एक बार को कि मुसलमान वहां के कल्प्रिट हैं, लेकिन उन वो जो kashmiri pandit हैं या फिर जो पंडित हैं वो भी एक्चुअली में किसी के कल्प्रिट। अगर आप यूपी बिहार में जाओगे तो दलित बहुत सारे ऐसे आपको ये बात बताते हुए मिलेंगे कि उनकी लाइफ में जो ट्रेजेडीज हुई उसके कल्प्रिट थे पंडित लोग या ठाकुर लोग। हर बंदे के लिए कोई ना कोई एक कल्प्रिट यहां पर बैठा हुआ है। जो फलस्तीनी लोग हैं उनके लिए इजराइल के लोग जो हैं कल्प्रिट हैं, जो इजराइल में जूइश लोग हैं उनके लिए हिटलर कल्प्रिट था। हर जगह पर आप जाओगे आपको कोई ना कोई किसी के अगेंस्ट कल्प्रिट बताता हुआ दिखी जाएगा और ये एक बहुत बड़ा फैक्ट है। हर बंदा अपने तरफ से ब्रेन वॉश करने में किसी ना किसी के लगा रहता है, लेकिन आपको उसके पीछे का सच जानने की थोड़ी सी कोशिश करनी चाहिए। अगला कमेंट मैं यहां पर पढ़ के बताना चाहता हूं आपको, ये अनूप शर्मा लिखते हैं कि अगर तुझे प्रूफ चाहिए तो विवेक अग्निहोत्री से जाकर डिबेट कर ले या फिर मूवी के ऊपर केस कर दे। फर्स्ट पॉइंट, जो मैंने बात अपने पॉडकास्ट में बोली थी कि चीजों का प्रूफ नहीं दिखाया गया है, भक्त भी इस बात को मानते हुए नजर आ रहे हैं। दूसरी चीज, विवेक रंजन अग्निहोत्री, इस बात, इस आदमी की जो सच्चाई है ना वो क्या है, मैं आगे जाके आपको इस वीडियो के एंड में बताने का काम करूंगा। इस पूरे फिल्म के अंदर जो प्रोटैगनिस्ट है, मैंने अपने पॉडकास्ट में भी बताया है, रिव्यू में बताया है कि आज़ादी के मायनों को बदलने की कोशिश करी गई है, आज़ादी के शब्द को बदनाम करने की कोशिश करी गई है, लेकिन किस तरीके से यही आदमी विवेक रंजन अग्निहोत्री कुछ सालों पहले आज़ादी मांगता फिर रहा था, उसकी फोटो एक निकल के आई है लीक होकर, जो कि मैं आपके सामने आगे पेश करने वाला हूं। अगले कमेंट के ऊपर बढ़ना चाहता हूं, जहां पर नम्रा निशा जो है एक कमेंट करती है, वही कह रही है कि हेलो मिस्टर, ये बस एक एक्ट है, आप बेवजह ये खुद उल्टी बात फैला रहे हो, तो ये बीजेपी बीजेपी कांग्रेस कांग्रेस कर रहे हो, खुद आप अपने फैन फॉलोइंग को के लिए बकवास मत करो फालतू की। भाई बीजेपी कांग्रेस, जैसे मैं बता रहा हूं, ये तो डेफिनेटली पिक्चर के अंदर हो ही जाता है। सबसे पहली चीज जब हम देख रहे हैं इस टाइम पर इस पिक्चर को किस तरीके से टैक्स फ्री करा जा रहा है, किस तरीके से सिनेमा हॉल्स में देश के गद्दारों को वाले नारे लगाए जा रहे हैं, किस तरीके से कांग्रेस को यहां पर एक तरीके से दिखाया गया कि कांग्रेस कल्प्रिट है या फिर कांग्रेस के एसोसिएट से कल्प्रिट है, लेकिन यह नहीं दिखाया गया कि जिस टाइम पर ये exodus हुआ उस टाइम पर वहां के गवर्नर थे बीजेपी का एक आदमी जिसका नाम है जग जगमोहन मल्होत्रा। यह नहीं बताया गया कि वीपी सिंह उस टाइम पर प्रधानमंत्री थे और वो प्रधानमंत्री बने हुए थे बीजेपी की सपोर्ट से। ये तमाम चीजें गायब कर दी गई हैं। तो कांग्रेस और बीजेपी का एंगल तो यहां है ही ना, इसको मैं तो डाल ही नहीं रहा, इसको पहले ही डायरेक्टर ने एट द फर्स्ट प्लेस डालने का काम किया, मैंने डालने का काम नहीं करने। लिख रहा है निखिल चोडिया, ये लिख रहा है कि अबे साले पाकिस्तानी हो भी सकता है जो दिखाया है वो सच हो। मतलब भक्त भी भक्त भी श्योर नहीं है इस बात पे कि जो चीजें दिखाई गई है वो सच है या झूठ है। मैं पाकिस्तानी हूं, इसने डिक्लेयर कर दिया। क्यों? क्योंकि मैंने इस मूवी के ऊपर बहुत सारे सवाल खड़े कर दिए, क्योंकि एक आदमी ने, एक ऐसे आदमी ने फिल्म बनाई थी जो कि दिन रात भारतीय जनता पार्टी की भक्ति करने में लगा रहता है, जो कि दिन रात मुसलमानों को गालियां देने में लगा रहता है, और डेफिनेटली वो आदमी कल्प्रिट दिखाता मुसलमानों को। यहां पर मैंने जैसे कि बताया कि हर बंदे का कोई ना कोई कल्प्रिट है, ऐसे तो सब तो एक दूसरे से बदला लेने चल देंगे तो हमारा जो दुनिया है, पूरी वर्ल्ड इकोसिस्टम जो है वो तो दो दिन में ही खत्म हो जाएगा अपने आप। यहां पर अगले कमेंट के ऊपर आना चाहता हूं जहां पर बताया गया है ऑब्जर्वर डाउन अंडर, ये लिखते हैं, कमेंट करते हैं, ये एक और भक्त कमेंट है, टिपिकल भक्त कमेंट है, जहां पर लिखा हुआ है भाई शर्म आनी चाहिए तुझे paurush sharma, मिलना जाना कभी तुझे नहीं पता, दुख दर्द तुझ पे बीती नहीं है, नहीं तो तुझे पता होता, इस पे पॉलिटिक्स मत कर, बहुत मार खाएगा। भाई मैं पॉलिटिक्स कहां कर रहा हूं, किस एंगल से मैं पॉलिटिक्स कर रहा हूं इस मैटर के ऊपर? मैं तो यही कह रहा हूं कि इस मैटर के ऊपर पॉलिटिक्स मत करो, इतना सीरियस मैटर है, कम से कम इसके ऊपर तो तमीज से बात कर लो, कम से कम इसके अंदर तो अपना नैरेटिव, अपना प्रोपेगेंडा घुसेड़ने की कोशिश मत करो। अगला कमेंट जो है वो प्रेम दयाल की तरफ से है। ये कमेंट पढ़ के मैं आपको बताता हूं क्या लिखा गया है। तेरा नाम पौरुष पर जुबान से तू डैश है, मैं ये वर्ड नहीं बोलूंगा क्या है, आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा। फिल्म में तो बहुत कम दिखाया गया है, जीनोसाइड इससे भी बहुत ज्यादा हुआ था, और आपके नाम से शर्मा हटा के खान लगा ले, ये बात लिखी गई है। और ये कमेंट्स इस टाइप के मुझे बहुत बार दिए जाता है। क्यों? क्योंकि मैं बीजेपी से सवाल पूछने का काम करता हूं। लेकिन भाई सबसे बड़ी बात, तू यहां पर कह रहा है कि फिल्म में कम दिखाया गया था, उससे बहुत ज्यादा हुआ था। डेफिनेटली शायद बहुत ज्यादा हुआ होगा, लेकिन फिल्म में आखिरकार फिर इतना कम क्यों दिखाया गया है? आखिरकार फिल्म में एक दो इंसिडेंट्स को इतनी ज्यादा अजीब सी तरीके से क्यों दिखाया गया है? क्यों ज्यादा और इंसिडेंट्स पे ध्यान नहीं दिया गया? क्या उन लोगों की जान कीमती नहीं थी क्या जिनके इंसिडेंट्स के ऊपर ध्यान नहीं दिया गया? इनफैक्ट अगर मैं बात करूं यहां पर जस्टिस गंजू के हत्या की, उसको भी ठीक से नहीं दिखाया गया। इनफैक्ट उसको दिखाया ही नहीं गया है, सिर्फ एक न्यूज आर्टिकल के माध्यम से उस पूरी की पूरी घटना को दिखाने की कोशिश करी गई है। यह अपने आप में एक बहुत बड़ी घटना थी जहां पर जज की मृत्यु हुई थी, मारा गया था जज को। अगर उसको ठीक से नहीं दिखाया जाता तो आप खुद समझ सकते हैं कि पिक्चर के अंदर कितनी ज्यादा लैक ऑफ एविडेंसेस थे या फिर रिसर्च में कितनी ज्यादा इन लोगों की कमी थी। अगला कमेंट मैं पढ़ के आपको सुनाना चाहता हूं, एक और भक्त का है, ब्रज 790 डैश, यानी कि बहुत लंबी गाली लिखते हैं जो कि आपके अपनों आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। kashmiri pandit का क्या हाल हुआ है तुझे क्या पता, पूरा मूवी दिल से देखो पता चलेगा क्या हुआ पंडित लोग के साथ, साला कांग्रेसी आदमी, हर हर मोदी घर घर मोदी। इस कमेंट से आपको समझ आ जाएगा कि आखिरकार इस मूवी के पीछे असली पर्पस क्या था और किस टाइप के लोग हैं जो इस मूवी के प्रोपेगेंडा में पूरी तरीके से फंसे हुए नजर आ रहे हैं और आगे भी स्प्रेड करने का काम कर रहे हैं। अब मैं आपको दिखाना चाहता हूं एक फोटो जो विवेक रंजन अग्निहोत्री यहां पर इस मूवी में आजादी वर्ड के मायने बदलने की कोशिश कर रहा था। इसमें एक सीन है जहां पर प्रोटैगनिस्ट को वो एक दुविधा में डाल देता है। प्रोटैगनिस्ट को ऐसा दिखाता है कि उसको उसके दादाजी यानी कि अनुपम खेर ये समझा रहे कि आजादी की मांग करने वालों से दूर रहना, क्योंकि आजादी की मांग करने वाले वही लोग हैं जो एक टाइम पर कश्मीरी पंडितों के ऊपर गोली चलाकर और आजादी के नारे लगाने का काम करते थे। आजादी के नारे लगाने से तुम मुसीबत में फंस जाओगे, इसलिए आजादी के नारे लगाना या फिर ऐसे लोगों से कोसों दूर रहना, यह बताने की कोशिश करी जाती है और यह दिखाने की कोशिश करी जाती है कि आखिरकार आजादी जो है कितना खराब ये शब्द है। लेकिन आपको एक तस्वीर दिखाना चाहता हूं आपकी स्क्रीन के ऊपर, यही विवेक रंजन अग्निहोत्री कुछ सालों पहले किस तरीके से जामा मस्जिद पे आजादी मांगता हुआ डोल रहा था। जरा देखो अपनी स्क्रीन के ऊपर विवेक रंजन अग्निहोत्री, ये फोटो जो है ये 25 नवंबर 2012 की फोटो है, 10 साल ऑलमोस्ट पहले की फोटो है, जहां पर विवेक रंजन अग्निहोत्री जामा मस्जिद के आगे खड़ा हुआ दिखाई दे रहा है आपको और इबादत करने का काम कर रहा है, ऐसे हाथ ऊपर करने का काम कर रहा है, मतलब अल्लाह से जो, जो जिस भी तरीके से दुआ मांगी जाती है वो करने का काम कर रहा है। आखिरकार कौन सी आजादी मांगने का काम कर रहा था यहां पर विवेक रंजन अग्निहोत्री, ये बता दे मुझे। एट जामा मस्जिद हैशटैग फ्रीडम। भाई आखिरकार कौन सी आजादी मांगने का यहां पर ये काम कर रहा है? क्या ये जेएनयू वाली आजादी है या फिर ये वो आजादी है जिसको विवेक रंजन अग्निहोत्री ने अपनी पिक्चर में ये बताया है कि जो टेररिस्ट हैं वो आजादी का नारा लगाने का काम करते थे। किसी भक्त में अगर हिम्मत हो, औकात हो और किसी के पास दो कौड़ी का भी दिमाग हो तो इस बात का जवाब नीचे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट कर कर जरूर बताना। देखो यार, सिंपल सी बात है, दोनों ही तरफ ब्रेन वॉश करने की फैक्ट्री लगी हुई है, लेकिन उस ब्रेन वॉश करने की फैक्ट्रियों में मेरा यहां पर सिंपल सा सवाल बीच में यह निकल कर आता है कि यह घटना बहुत ज्यादा दर्दनाक घटना थी, बहुत बड़ी घटना थी, बहुत इंपॉर्टेंट ये मैटर था।
तो क्यों आखिरकार इस फिल्म में बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं दी गई? क्यों आखिरकार एक दो इंसिडेंट्स के बारे में बात करी गई है? क्यों आखिरकार बड़े इंसिडेंट्स को भी ठीक से पोर्ट्रे नहीं करा गया? क्यों आखिरकार आपने लोगों को प्रोवोक करने की कोशिश करी है रादर देन उनको एजुकेट करने के? और साथ ही अपनी मूवी के माध्यम से इस नैरेटिव को सेट करना कि हर मुसलमान एक आतंकवादी होता है, मुझे लगता है यह भी पूरी तरीके से गलत है। आप कभी भी जनरलाइज नहीं कर सकते। आपको बहुत अच्छा एक एग्जाम्पल देता हूं, साध्वी प्रज्ञा ठाकुर। वैसे तो मैं इसको प्रज्ञा ठाकुर बोलता हूं, लेकिन अपने आप को ये सेल्फ प्रोक्लेम्ड साध्वी प्रज्ञा ठाकुर बोलती है। ये एक टेररिज्म के मामले में अक्यूज्ड है बहुत बड़ी, लेकिन फिर भी हमारे देश के संसद के अंदर बिठा रखा है इसको भारतीय जनता पार्टी ने। अब जरा आप खुद सोचो, क्या इस बात से आप पूरे हिंदू लोगों को जनरलाइज करके बोल सकते हो कि वो सारे लोग टेरर अक्यूज्ड है? नहीं ना। तो आखिरकार हम यहां पर मुसलमानों को जनरलाइज क्यों कर देते हैं इस तरीके से? साथ ही एक और बात आपको यह भी बताना चाहता हूं कि जो ब्लड शेड है, जो दिखाने की यहां पर कोशिश करी गई थी कि देखो भाई आखिरकार कश्मीरी पंडितों का किस तरीके से खून बहाया गया, खून पहले भी हमारे देश में बहाया गया है। जो मुगल्स थे उनके आने से पहले जो इंडियन रूलर्स भी थे ना, वो भी आपस में लड़ाई करते थे, तो उनको जब वो एक दूसरे को मारते थे तो उनके शरीर में से डेफिनेटली खून ही बहता होगा। तो इस बात को भी यहां पर सोचने की जरूरत है कि सिर्फ मुसलमानों को यहां पर टारगेट करने के लिए आप इस चीज को बीच में लेकर आ जाओ या फिर ये बोलो कि मुसलमान ही सिर्फ ऐसे होते हैं, ये भी पूरी तरीके से गलत है। इन्हीं भक्त कमेंट्स को रिप्लाई करके इस वीडियो को यही खत्म करना चाहता हूं। मैं फिर से एक बार बोल रहा हूं, कश्मीर जो है इंडिया का इंटीग्रल पार्ट था, इंटीग्रल पार्ट है और हमेशा के लिए इंटीग्रल पार्ट रहेगा। कश्मीरी पंडितों के साथ जो हुआ वो बहुत गलत था, बहुत दर्दनाक था, लेकिन इसके ऊपर सही से किसी को काम करके कोई अच्छी सी मूवी बनानी चाहिए और लोगों को एजुकेट करने का काम करना चाहिए, ना कि उनको प्रोवोक करने का काम करना चाहिए। आप सिंपली एक बात को समझ लीजिए, जो भी आपको आज की डेट पे प्रोवोक कर रहे हैं आप उनके प्रोवोकेशन में तो आ जाएंगे, लेकिन अल्टीमेटली वो आपका सबसे बड़ा नुकसान करेंगे, आपके सबसे बड़े दुश्मन है। वो आज की डेट में आपको ये दिखाएंगे कि वो आपके सबसे बड़े हितैषी हैं, लेकिन लॉन्ग रन में उनकी दुश्मनी आपको बहुत ही ज्यादा भारी पड़ने वाली है, ये आप भी विद टाइम देख लेंगे। तो दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। भक्तों के कमेंट्स और उनके ऊपर मेरे रिएक्शन, साथ ही विवेक रंजन अग्निहोत्री का सच क्या है, कौन सी आजादी ये मांगता था जामा मस्जिद जाके, ये सब आपको दिखाना चाहता था इस वीडियो के माध्यम से। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो नीचे दिए हुए लाइक के बटन को, सब्सक्राइब के बटन को और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। मुलाकात होगी आप सब लोगों से इस चैनल के अगले वीडियो में।